मध्य प्रदेश में एम बी बी एस की पढ़ाई हिंदी में कराने के साथ ही दवाओं का पर्चा भी हिंदी में लिखने की शुरुआत हो गई है। कलेक्टर ने इलाज कराने वाली महिला की जांच का पर्चा और दवाइयां हिंदी में लिखी। सी एम शिवराज ने डॉक्टरों से ये अपील की थी। सतना जिले के कोटर स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थ डॉक्टर सर्वेश सिंह ने इलाज कराने आए मरीज की जांच पर पर्चा हिंदी में लिखा। उन्होंने पर्चे में आर एक्स की जगह श्रीहरि से शुरुआत की। इतना ही नहीं, दवाइयों के नाम भी हिंदी में लिखे। दरअसल रविवार को मध्य प्रदेश में मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में भी कराने की शुरुआत हुई। गृह मंत्री अमित शाह ने मेडिकल स्टूडेंट के लिए तीन किताबों का विमोचन किया था। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी डॉक्टरों से पर्चा हिंदी में लिखने की अपील की थी। इसके बाद ही डॉक्टर सर्वेश ने यह पहल की। हिंदी में पर्चा लिखने वाले सतना के डॉक्टर सर्वेश सिंह मध्य प्रदेश के पहले डॉक्टर हैं। तो कोटर पी एच सी में गांव लौलाज की रश्मि सिंह पहली मरीज, जिनकी सेहत का हाल और दवाइयां हिंदी में लिखी गई हैं। रश्मि कोटर स्वास्थ्य केंद्र में स्वास्थ्य परीक्षण कराने पहुंची थी। डॉक्टर सिंह ने पर्चे की शुरुआत आर एक्स के बजाय श्रीहरि लिख कर की। B P, sugar level, pulse rate वगैरह हिंदी में दर्ज किया। फिर सभी दवाइयों के नाम भी हिंदी में ही लिखे। सरकारी अस्पताल में नई परंपरा शुरू करने के साथ डॉक्टर सिंह ने इसे अपने निजी क्लिनिक में भी अपनाया। उन्होंने यहां आई मरीज सुरेखा शर्मा के पर्चे में भी हिंदी में ही दवाएं लिखी। हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई के शुभारंभ का कार्यक्रम टी वी पर देखते हुए ख्याल आया कि क्यों ना इसकी शुरुआत आज से की जाए। उन्होंने बताया कि पी एच सी में पहली मरीज रश्मि सिंह आई तो उनका पर्चा हिंदी में लिखकर इस अभिनव अभियान में सहभागिता का प्रयास किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कार्यक्रम में कहा था कि पर्चे की शुरुआत आर एक्स की बजाय श्रीहरि से हो और पर्चे हिंदी में लिखे जाएं तो क्या हर्ज है। बात अच्छी लगी, दिल को छू गई तो पर्चे में सबसे पहले श्रीहरि लिखा और फिर मरीज की स्थिति, दवाएं, सब कुछ मातृ भाषा हिंदी में लिखा। रश्मि गर्भवती हैं, इसलिए उनके स्वास्थ्य के बारे में पूरी जानकारी मातृभाषा में ही लिखी गई।
हिंदी में लिखेंगे तो उनके बच्चे भी पढ़ेंगे गांव में, वो भी देखें कि ये ऐसा लिखा है ना। और इंग्लिश में जाकर वो पर्चे को कहीं रख दिए, उस पर ध्यान नहीं देते। तो हम तो ये चाहेंगे कि हमें ज़रूर अभी थोड़ा परेशानी हो रही लिखने में, लेकिन आगे आगे जितना ही हम प्रैक्टिस करते जाएंगे आसान होता जाएगा, बट लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
दवाई का नाम क्रोसिन लिखना है तो क्रोसिन हिंदी में नहीं लिखी जा सकती है, उसमें क्या दिक्कत है, क्या परेशानी। ऊपर श्रीहरि लिखो और क्रोसिन।